जहीं दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार दा लॉजिकल साइंस में मैं हूँ अलोग सिंग आतीस और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं और हाँ आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि आज के इसेशन का जो भी कुष्टन है आंसर सही तो उसका पीडियेफ आपको कहा मिलेगा यह हमारे टेलीग्राम गूप से मिल जाएगा जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है आप वहां से जा इसरा आप्शन है रूम की कांसर में लमबे रूमों जैसा जो भाग होता है उसको क्या भूला जाता है आत्भी कहेंगे कि अभी तो हम लोग बात करने वाले थे प्लांट मर्फोलोजी Baptist bad si किसकी बात होती है प्लांट मुर्फोलाजी की बात होती है तो इसी को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं पादप अकारी की कहते हैं क्या कहते हैं पादप अकारी की कहते हैं और ध्यान में रखेगा कि प्लांट मुर्फोलाजी में हम लोग किसके बारे में अध्यान करते हैं तो पौधे के बाहिस अंदचना के बारे में अध्यान किया जाता है जब भी आपसे को यह पूछे कि जरासा हमको यह बताओ कि प्लांट मॉर्फोलोजी क्या होता है आप कहेंगे कि जिसमें पौधे के बाहिस अंदचना के बारे में अध्यान किया जाता है उसी को हम लोग क्या क जाता है तना आ जाता है साथ में पत्ति आ जाता है फल आ जाता है और क्या आ जाता है तो गुरुजी फूल आ जाता है हमें इसा ध्यान में रखेगा कि प्लांट मर्फोलोजी के अंतरगत हम लोग जर तना पत्ति फल फूल इन सभी के बारे में अध्यान करते हैं दरहाल क्या क्या पुछा जा रहा है कि जरों की कोशिकों में लंबे रोमो जैसे भाग को क्या कहते हैं बड़ मित्र आप सभी कहेंगे कि गुरू जी ये बताओ कि ये रूट क्या होता है तुम्हें तो ध्यान में रखेगा कि किसी भी प्लांट का दो मेन पार्ट होता है एक वो पार्ट जो जमीन के अंदर रहता है और जो प्लांट का पार्ट जमीन के अंदर रहता है उसको हम लोग रूट बोलते हैं और प्लांट का वो पार्ट जो जमीन से उपर रहता है उसको हम लोग रूट कहते हैं साथी ध्यान में रखेंगे कि जो आपका रूट होता है यह होते हैं दो परकार के कितने परकार के होते हैं दो परकार के एक होता है आपका रेसेदार एक होता है आपका रेसेदार जर और दूसरा होता है आपका मुसल जर ध्यान में रखेंगे हमेशा कि और मुसल जर को हम लोग इंगलीस में क्या कहते हैं तो गुरुजी इसी को हम लोग इंगलीस में टेप रूट कहते हैं ध्यान में रखेगा कि जो आपका रेसेदार जर होता है यह कैसा होता है तो गुरुजी जिल्ली जैसा होता है जो धान के पेर का जर होता है वो कैसा होता ह इसलिए आप कहा सकते हैं कि धान के पेर का जो जर है वो किस प्रकार का जर है तो गुरुजी वो रेसेदार जर है यानि कि फाइवरस रूट है और साथी ध्यान में रखेगा कि जो आपका मुसल जर होता है टेप रूट होता है ये कैसा होता है तो गुरुजी मुसल जैसा होत एक ऐसा root निकल जाए, इधर से भी कोई आपका ऐसा root निकल जाए, फिर इस से भी कोई इस तरह से root निकल जाए, और फिर इस से भी निकल जाए, यह फिर इस से भी निकल जाए, इस से भी निकल जाए, और यहाँ पर क्या हो, तो hair like छोटा-छोटा structure हो, यानि की soft structure जो आपको तो ध्यान में रख्येगा कि इन सभी को हम लोग किस नाम से जानते हैं तो तो फी जो इस देख रहे हैं कि गृरुण को हम लोग तो गुरूजी इसी को रूट का मुल्रोम बोला जाता है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं तो रूट हेयर बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको रूट हेयर बोलते हैं और साथी ध्यान में रखेगा कि ये जो आपका इस रूट के में पार्ट से एक अलग सा रूट निकल गया है इसको हम लोग क्या बोलते हैं इसको हम लोग lateral root बोलते हैं और ये वाला क्या कहलाता है जो main part है तो गुरुजी ये primary root कहलाता है और साथी ध्यान में रखेगा कि आपके इस lateral root से जो भी अलग-अलग आपका ये root जैसी संदचना निकल रही है इसको क्या बोला जाता है तो गु आपका tape root होता है उसका संदचना कुछ इसी तरह से होता है एक उसमें क्या होता है primary root फिर उससे जो branches निकलते हैं उसको lateral root बोला जाता है और lateral root से जो branches निकलते हैं उसको क्या बोला जाता है तो गुरुजी उसको tertiary root बोला जाता है और इस primary root में आपको hair जैसा संदचना कुछश्टन पूछा जा रहा है कि जरौण की कोशिकंव में लम्बे रोमो जैसे भाग को क्या कहते है जरा सा अप ये बता कि यहां पर जो जर का कोशिकंव है इस MPJD इस यह नबा लंबा हेर जैसा Angel दिखेगा आप इसको क्या कहेंगे आप कहेंगे कि गूरुजी इसी को तो तक का जो पाठ होता है वो रूट का क्या कहलाता है मेरिस्मेटिक जोन कहलाता है हम लोग जो कहते हैं कि जरों में भी विर्दी होती है तो वो जर में विर्दी कहां पर होती है तो इसी रूट टीप और रूट के बीच में होती है यहां से ले करके यहां तक जो आपका रेसेदार जर किस प्रकार के प्लांट में देखने को मिलेगा तो आप सभी ध्यान में रखना कि रेसेदार जर जो है यह आपको मोनो कोटी लेडंस ताइप के जो प्लांट होंगे उसमें देखने को मिलेगा ध्यान में रखेगा इसी को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं इसी को हम लोग हिंदी में एक बीज पत्री कहते हैं अब आप कहेंगे कि गुरुजी ये एक बीज पत्री क्या होता है तो हम इसा ध्यान में रखेंगे क वैसा सीड वैसाबीज जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक बीज पत्र मौझूद होता है। उसको क्या बोला जाता है ? एक बीजपत्री बोला जाता है। और जितने भी यूद्धात्री बर्क के पॉध्य होते हैं, उनस बहुतों होते हैं। उनस सभी में हम को किस टाइप का वर्ग के पोधे हुंगे, उन सभी का जो जर होगा, वो क्या होगा? तो गुरु जी मूसल होगा, यानि कि उन सभी में मूसल जर पाए जाएंगे अब आप कहेंगे कि दूई बीज पत्री को हम लोग कैसे समझेंगे, तो मेरे मितर आसानी से समझ सकते हैं, और आप सभी हमेशा ध्यान में रखना, क्या ध्यान में रखेंगे, कि वैसा बीज जिसमें दो बीज पत्र पाए जाते हैं, उसको क्या बोला जाता है, दूई बीज पत्री बोला जाता है और इसी को हम लोग English में क्या कहते हैं तो इसी को हम लोग English में डाइक वोटी लेडन्स कहते हैं क्या कहते हैं डाइक वोटी लेडन्स कहते हैं उमीद करते हैं समझ पाए होंगे चलते हैं अगले question की तरब आपका जो अगला question है question number two क्या पुछा जा रहा आपसे आपसे पुछा जा रहा है कि किसी पौधे के वनस्पतिक भाग dash होते हैं option दिया हुआ है जर तने और पतियां दूसरा option है जर पतियां और फूल तिसरा option है जर तने और फूल और चौथा option है पतियां तने और फूल क्या होगा इसका answer आपसे question करा जा रहा है कि कि किसी पौधे के वनस्पतिक भाग dash होते हैं अब आप कहेंगे कि गुरुजी ये पौधे का वनस्पतिक भाग क्या होता है इसको हम नहीं समझ पाए मेरे में तो कोई दिक्कत नहीं है आप सभी समझ लेंगे आप सबों को मालूम होगा कि प्लांट में दो तरीके का reproduction होता है कितने तरीके का reproduction होता है आप कहते कि गुरुजी दो तरीके का reproduction होता है कौन-कौन सा तो पहला होता है गुरुजी लेंगिक जनन पहला कुन सा होता है लेंगिक जनन और ध्यान में रखेंगे कि लेंगिक जनन जब भी होगा तो किस परकार के प्लांट में होगा आप कहेंगे कि गुरुजी जिस पौधे में फूल होगा सिर्फ और सिर्फ उसी में लेंगिक जनन हो सकता है तो लोग सीधे तोर पर ये कह देते हैं कि जितने भी पुस्पिय पॉधे होते हैं जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उन सभी में जो रिप्रोडक्शन की परक्रिया होती है वो किसके थूरू होती है तो गुरुजी सेक्ष्वल रिप्रोडक्शन के थूर यह अग्यान जिसको सबस्क्राइब को परक्षन के अब क्यां पॉस्छा एपठोसा टाइब है जो कि fps होता है एक होता है इसमें binary fusion, और दूसरा होता है multiple fusion, साथी साथ espor formation, साथी साथ क्या होता है? espor formation होता है, और क्या कहता है? तो गुरुजी और इसमें होता है birding, और क्या होता है? birding होता है, और साथी साथ क्या होता है? तो गुरुजी इसमें vegetative propagation भी होता है, क्या होता है? vegetative propagation भी होता है यानि कि कुल मिला के आप ये कहते हो कि गुरू जी plant में जो a sexual reproduction की process होती है वो कई तरीकों से होती है और कई अलग-अलग process से होती है जिसमें हमारा process कौन-कौन सा है तो fission है जो कि हमारा binary fission और multiple fission के रूप में होता है दूसरा हमारा sport formation है, तीसरा हमारा budding है, चोथा हमारा vegetative propagation है मिरमितर ध्यान में रखेगा कि जब हम लोग vegetative propagation की बात करते हैं तो आप सभी क्या कहते हैं आप सभी कहते हैं कि गुरुजी इसमें वनस्पतिक परचार के थुरू क्या होता है पौधे जनन करते हैं मिरमितर आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी जब पौधे के बनस्पतिक भाग के थुरू जनन की परकिरिया होगी तो उसको हम लोग vegetative propagation कहेंगे आप कहेंगे कैसे तो भाई मेरे आप कुछ पौधे के जर को ला करके क्या करते हो लगा देते हो तो आपको new plant मिल जाता है इसका मतलब यह हुआ कि पौधे में जो और sexual reproduction की परकिरिया होगी और उसमें भी जो हमारा vegetative propagation होगा वो कैसे हो सकता है तो पौधे के जर से हो सकता है तना से हो सकता है और साथी साथ किस से हो सकता है तो गुरुजी पत्ती से हो सकता है मतलब साफ है कि जब भी हम लोग वनस्पतिक भाग की बात करेंगे इसको हम लोग किस से जोर के देखेंगे और लेंगिक जनन से जोर करके देखेंगे और हम सभी क्या कहेंगे हम सभी कहेंगे कि पौधे का व्यासा भाग जो जनन की परकिरिया में भाग लेता है या जिसके थो नया plant नया पॉध्भा फिर से northry प्राप्त हो सकता है उसको उनकर क्या चलते वरसपति भाग हने और आप सभी नभी जस्ट डिस्कस करा है कि पॉध्य के जर समी पार तना या फिर पतियों से पॉध्य के जर तना या फिर पतियों से हम लोग क्या कर सकते हैं तो नया पौधा प्राप्त कर सकते हैं और ये जो जर तना पतियों से नया पौधा प्राप्त करने की परकिरिया होगी वो पौधे का असेक्सल एपोड़क्शन का कौन सा टाइप होगा आप कहेंगे वेजिटेटी प्रोपेगेशन होगा तो आपसे जो question पुछा जा रहा है कि किसी पौधे के वनस्पतिक भाग डैस होते हैं आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अब हम ये तो समझ पा रहे हैं कि पौधे का वनस्पतिक भाग वह भाग होगा जो परजनन में क्या करेगा हिस्सा लेगा और परजनन में कौन-कौन सा हिस्सा लेगा तो जर, तना और पत्ति हिस्सा लेगा तो जो question पूछा जा रहा है उसका सही option क्या हो जाएगा आप सभी कहेंगे कि गुरुजी option number A हो जाएगा मिरमित्र हमेशा ध्यान में रखेगा कि अगर पॉधे में जनन की परक्रिया फूल से हो रही है तब हूँ आपका कौन सा परक्रिया होगा आप कहेंगे कि गुरुजी तब हूँ हमारा sexual reproduction का process होगा जिसको लोग हिंदी में क्या कहते हैं लेंगिक जनन कहते हैं उमीद करते हैं समझ पाए होंगे चलते हैं अगले question की तरह आपका जो अगला question है question number 3 क्या पूछा जा रहा आपसे आपसे पूछा जा रहा है कि खाना बनाने एवं स्वाध हेतू प्रियोग किया जाने वाला अधरक एक rhizome है जो डैस है option दिया हुआ हुआ है भूमिगत तना दूसरा option है भूमी के ऊपर तना और चौता option है भूमी के ऊपर की और जर क्या होगा इसका answer आप में से बहुत सारे मित्र rhizome को rhizome से connect करके देखना शुरू कर दिया होंगे लेकिन यह गलत है आप सभी ऐसा नहीं सोचेंगे ध्यान में रखेगा कि जब हम लोग rhizome की बात करते हैं किस गुरू जी यह प्लांट में nitrogen fixation का काम करता है तो गुरू जी नाइट्रोजन fixation का काम करता है और यह ज्यादा तर आपको कहां देखने को मिलता है तो गुरू जी यह दलहन और तेलहन पौधे के जरों में देखने को मिलता है यह ज्यादा तर आपको दलहन और तेलहन पौ यह हो क्या है तो गुरुजी वह rhizome है क्या है rhizome और इसका pronunciation कुछ इस तरह से होता है सभी के मढस्ज चल रहा होगा कि गुरुरी ये बता कि यह क्या होता है मिरमित्र ध्यान में रखिएगा कि आपके पास कुछ ऐसे भी plant है आपके पास कुछ ऐसे भी plant है जिसका इस्टेम क्या होता है अंडर ग्राउंड ही डवलप होता है और उस अंडर ग्राउंड इस्टेम का हम लोग क्या करते हैं यूज करते हैं अंडर ग्राउंड बोले तो भूमी के अंदर ही उसका तना बिक्सित होता है और वही भूमी के अंदर जो तना बिक्सित होता है उसका ह लोग उपयवक करते हैं तो एक लाइन में आप यह कह सकते हैं राईजों के गुरू जी अंडरग्राउंड감 underground flesy stems underground fleshy stem को क्या बोला जाता है रईजोम बोला जाता है मतलब क्या हुआ कि भूमिगत गुद्देदार तना को हम लोग जहर से कहते हैं और ध्यान में रखेगा कि जब आपसे यह पूछा जाता है कि जरसा यह बताओ कि भूमिगत तना का ओधारन कौन-कौन सा है जिसका हम लोग उप्योग करते हैं तो आप लोग जट से कहते हैं कि जब हम लोग भूमिगत तना की बात करते हैं तो भूमिगत तना हमको कहाँ पे देखने को मिलता है सौरी किस में देखने को मिलता है आप कहते कि गुरू जी आलू में देखने को मिलता है अधरक में देखने को मिलता है और हल्दी में देखने को मिलता है जो आपका आलू है अधरक है हल्दी है यह सब के सब क्या है तो आप सभी कहते हैं गुरू जी यह सब के सब भूमीगत तना है और इसी को हम लोग क्या कहते हैं राइजोम कहते हैं मतलब साफ है कि भूमीगत त सब के सब राईजोम तो है साथ ही साथ ये क्या है वह भूमीगर तना है तो हमसे पूछा जा रहा है उसका सही आंसर क्या होगा आप कहेंगे कि श्रलबास न्मबर इन रख के आप सभी ने अभी जस्ट देखा है, क्या देखा है, कि जो root होते हैं, वो कितने परकार के होते हैं, तो समान रूप से दो परकार के होते हैं, कौन-कौन सा, तो पहला होता है गुरुजी फाइबरस root, और दूसरा होता है टेप root, ध्यान में रखेगा, कि फाइबरस root और के अंदर होता है कहां पे होता है जमीन के अंदर होता है लेकिन कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जिसका रूट क्या होता है तो सर जमीन से उपर होता है तो ध्यान में रखना है कि रूट मुख रूप से दो परकार के होते हैं फाइबरास और टेप रूट दोनों कहां पर मिलेंगे जमीन के अंदर मिलेंगे लेकिन वैसे प्लांट का रूट जो जमीन के उपर मिलेगा उसको क्या कहेंगे तो गुरुजी उसको हम लोग एरियल रूट कहेंगे अब ये चीज़ विध हैंड में रखेगा उमीद करते हैं समझ पाएंगे चलते हैं अगले कोश्चन की तरब आपका जो अगला कोश्चन है क्या होगा इसका अंसर बहुत सारे मित्र सोचे होंगे कि गुरुजी आलू तो नीचे में फढ़ता है तो हम लोग उसका जर खात की आलू की हल्दी की यह सभी के सभी क्या है भूमिगत तना है और इसी भूमिगत तना का हम लोग क्या करते हैं यूज करते हैं जाहिर सी बात है कि आपसे जो कुछा जा रहा है कि हम आलू के पधे का कौन सा भाग खाते हैं हम सभी कहेंगे कि गुरुजी नीचे वाला क्या कहलाता है भूमिगत तना कहलाता है क्या कहलाता है भूमिगत तना कहलाता है इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग आलू का तना खाते हैं क्या खाते हैं तना खाते हैं तो आपकी इस हैं वे सब के सब क्या क्या लाएंगे राइजों क्या लाएंगे यहां पर आलू से सम्मंदित दो महतपुन बात हैं आप सभी धियान में रखेगा अगर आप एक्जान देने जा रहे हैं तो पहला चीज क्या धियान में रखेंगे कि आलू का सरवाधिक उत्पाधन किस देश में किया जाता है कहां पर किया जाता है औरू के उत्पाधन दूसरे अस्थान किस देश में तो जो हम लोग का प्यारा सा भारत है वो क्या है? तो आलु के उत्पादन में दूसरे अस्थान पर है और अगर आप से ये question पूछा जाए कि आलु में किस परकार का विटामीन पाया जाता है? बिटामीन बी complex पाया जाता है आप सभी इतना बात ध्यान में रखेंगे क्या कि आलू जो हम लोग खाते हैं वो क्या है एक भूमिगत तना है जिसको हम लोग राइजोम भी बोल सकते हैं आलू का सरवाधिक उत्पादन किस देश में होता है आप कहेंगे चीन में होता है और आलू उत्पादित करने में अगले कुछिश्टन की तरफ आपका जो अगला कुछिश्टन है क्या पुछा जा रहा है आप से पुछा जा रहा है कि निमलिखित में से गलत कथांचुने पतियों में कोशिकों की उपड़ी और निचली परत टैस ऑप्सन दिया हुआ है अंतरिक भागों की रक्षा करती है दूसरा अप्सन है पानी की मातरा को नियंतरित करती है तिसरा अप्सन है भोजन का संसलेशन करती है और चोथा अप्सन है गैसों का आदान परदान करती है क्या होगा इसका आंसर आपसे कुछिशन करा जा रहा है कि इन चारों अप्सन में से कौन सा गलत है किसके संबंध म कि जब हम लोग leaf की बात करते हैं तो हम सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी अगर थोगा देर के लिए हम लोग ये माल लें ये हमारा कोई leaf है ये वाला portion क्या कहलाएगा आप कहेंगे कि गुरुजी इसी को हम लोग mid-reeb कहते हैं क्या कहते मीड रीब कहते हैं और यवाला portion क्या कहलाता है आप कहते कि गुरुजी इसको rain बोल जाता है ध्यां दीजैगा ये उपर वाला हिस्सा होगा उसमें जो कोशिका होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे तो उपरी कोशिका परत कहेंगे और पत्ति के नीचे वाले हिस्से में जो कोशिका होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे निचली कोशिका परत कहेंगे तो आप क्या सकते हैं कि गुरुजी उपर वाले हिस्से म क्या होगा आप कहेंगे कि गुरुजी इसमें निचली कोशी का परत होगा क्या होगा निचली कोशी का परत होगा बिरमितर आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी यह जो उपड़ी कोशी का परत और निचली कोशी का परत है यह क्या करेगा तो पतियों के अंदर वाला जो भा करेगा तो आप यह सकते हैं कि गुरुजी हमारा जो पहला अप्षा दिया हुआ है कि आंतरिक भागों की रक्षा करती है यह वाद तो सही है आपका दूसरा स्टेटमेंट कहा रहा है कि पानी की मात्रा है को नियत्रित करती सु इस इस को हम लोग रंद्र कहते और अप सभी क्या कहते है कि गुरुजी इसी रंद्र से क्या होता है वासपोथ सर्जन की परकिरिया होती है क्या होती है वासपोथ सर्जन की परकिरिया होती है जिसको हम लोग इंग्लिज में क्या कहते है सरीन डिलोग इंग्लिज में ट्रांस्फिरेसंग केते हैं आप कहेंगे कि यह गुरु जी इट strategies क्या होता है सर ये कुछ नहीं होता है बड़ा ही simple सा चीज है पौधे अपने सरीर के temperature को balance करने के लिए समय समय पे क्या करती है अपने body से पानी का निस्कासन करती है और पौधे के द्वारा समय समय पे अपने सरीर के द्वारा पत्यों के रंद से पानी का निस्कासन करना ही क्या क्या लाता है वासपोग सर्जन यानि कि ट्रांस्पिरिशन कहलाता है और साथी आप ये भी कह सकते हो कि गुरुजी वासपोग सर्जन के परक्रिया के थुरू पौधे के शरीर में क्या होता है जल का नियंतरन भी होता है तो आपका जो दूसरा स्टेटमेंट है कि पानी की मात्रा को नियंत्रित करती है आप कहेंगे कि गुरुजी जब आप कह रहे हो कि पती के उपरी हिस्से में रंधर होता है और जहां से वास्पोत सर्जन की परक्रिया होती है तो जाहिर सी बात है कि वास्पोत सर्जन की परक्रिया पोधे अपने सरीर के तापमान को संतुलित करने के लिए करती है और साथी साथ अपने body में उपस्तित जल की मातरा को नियंतृत करने के लिए करती है तो कहीं ने कहीं ये statement भी क्या है सर हमारा सही है और ये चीज भी कहां से होगा तो गुरुजी पत्यों के उपड़ी परत के कोशिका के द्वारा ही होगा साथी आप कहेंगे कि सर हमारा तीसरा option है भोजन का संसलेशन करना आप कहेंगे कि गुरुजी पत्यों के द्वारा भोजन का तो संसलेशन होता है पतियों के द्वारा भोजन का संसलेशन तो होता है लेकिन ये भोजन का जो संसलेशन होता है ये कहां पे होता है गुरुजी ये पर्नहरित यानि की क्लोरोफिल के माध्यम से पर्नहरित के माध्यम से पतियों के अंदर होता है कहां पे होता है पतियों के अंदर होता है लेकिन आपको यहाँ पे गलत statement किसके संबंद में चुनना है तो आप खेंगे सर उपड़ी कोशी का परत और निचली कोशी का परत के संबंद में चुनना है जबकि हम यह कहा सकते हैं कि गुरुजी भोजन का संसलेशन तो पत्ती के द्वारा होगा लेकिन यह कहां पे होगा तो पत्ती के अंदर होगा ना कि यह पत्तली के उपड़ी कोशी का परत के थुरू होगा और ना ही यह निचली कोशी का परत के थुरू होगा मतलब ये हुआ कि पत्तियों के उपड़ी कोशिका परत और मिचली कोशिका परत के संबद में जो आपका तीसरा option दिया हुआ है कि इसके दोरा भोजन का संसलेशन होता है ये क्या है बिलकूली गलत है क्यों कि भोजन का संसलेशन जब भी होगा तो पत्ति के अंदर होगा तो तो आपको तो आपके इस question का answer मिल गया साथ ही आप में से बहुत सारे मित्र सोच रहे होंगे कि गुरूजी हमारा चौथा option क्या है तो आपका चौथा option है गैसों का आदान परदान करना मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे यह जो रंद्र वासपोत सर्जन पर किरिया को संपन कर करती है इसी के थूर है तो पत्यों में गैसों का आदान परदान चौशे सकते हैं पत्यों के उपड़ी कोशिका परत के कि हमारे option में जो पहला option दिया हुआ है कि आंतरिक भागों की रक्षा करती है बिलकुल भी सही है जो दूसरा option दिया हुआ है पानी की मातरा को नियन्तित करती है बिल्कुल ही सही है और जो चौथा ओप्सन दिया हुआ है गैसों का आदान परदान करती है ये भी बिल्कुल सही है जब कि हमारा गलत कुछ सा है तो भोजन का संसलेशन करना तो आप बताएं ये सही जाएगा आप सभी कहेंगे कि ग्रुजी अप्सन नूम्बर सी होरे करते हैं चलते हैं अगले पूर्शन की तरफ आपका अगला प्रुस्ट्स सिक्स क्या पूछा जा रहा है आपसे पूछा जा रहा है कि पौधे का कौन सा हिस्सा गेसों के आदान-परदान में सहीोग करता ह option दिया हुआ है तना, दूसरा option है जर, तीसरा option है कलिया, चौथा option है पतिया, क्या होगा इसका answer, आप सभी कहेंगे, गुरुजी अभी जस्ट आपने बताया है, कि जब भी पौधे में गैसों के आदान परदान की बात करेंगे, ये किसके थुरू होगा, तो सर ये पतियों क पतियों के tiny holes, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रंदर बोलते हैं, उसके थुरू होगा, लेकिन आप सभी यहाँ पे ध्यान में रखेंगे, कि पौधे में जो गैसों का आदान परदान होता है, लगवग पौधे के सभी भागों से होता है, आप सभी ध्यान में रखेंगे कि पौधे में जो गैसों का आदान परदान होता है, उसके लिए मुख तीन भाग कौन-कौन से हैं, तो आपका पहला भाग है पतियों का रंदर, जिसको हम लोग इंगलिस में क्या कहते हैं, एस्टोमाटा और लीफ कहते हैं, ठीक है, ध्यान में रखेंगा, रंदर को ही क् जिखने को मिलेगा, तो जो पेर पौधा आपका पुराना हो जाता है, उसके स्टेम के उपर में क्या होता है, तो गुरू जी एक हाड लेयर आ जाता है, जो आपका क्या रहता है, फटा-फटा सा रहता है, और इसी को क्या बोला जाता है, वातरंदर बोला जाता है, जिसको पोधे के जर के द्वारा जो गैसों का आदान परदान होता है वो कहां से होता है तो सर मिट्टी के कन में जो वायू चिपे वे रहते हैं उससे होता है तो आप सरल सब्दों में हमेशा ध्यान में रखेंगे कि पोधे में गैसों का आदान परदान पत्यों के रंद्र से होता ह और साथी साथ जर से भी होता है और इन सभी में एक परक्रिया कॉमन होती है वो क्या तो इन सभी में जो गैसों का आदान परदान होता है वो कौन से परक्रिया के थुरू होती है तो गुरू जी विशरन परक्रिया के थुरू होती है तो आपके एक्जाम में कभी-कभी ये ड पौधे का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान परदान में सही होग करता है। पहला option दिया हुआ है तना, आप कहेंगे कि गुरुजी गलत हो जाएगा। तना का वातरंद देता, तब हम लोग यहाँ पे सोचते, लेकिन सिधे तना दे दिया है ति यह क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आपका दूसरा option है जर, आप कहेंगे कि गुरुजी जर से तो आपने अभी जस्ट बताया है कि गैसों का आदान परदान होगा, तो क्या यहाँ पे सही आंसर होगा, बिल्कुल नहीं, हमेशा ध्यान में रखेंगे, कि पौधे में जो आपका गैसों का आदान परदान होता है, उसके लिए primary चीज क्या है, तो primary चीज leaf है, primary चीज क्या है, leaf है, यानि कि पती है, ठीके सर, यानि कि यहाँ पे आपका जर आंसर नहीं होगा, साथी आपका तीसरा option है, कलिया, जिसको हम लोग English में क्या कहते हैं, words कहते हैं, और आपका चौथा option है, पतियां, आप सभी क थ्रू होता है, तो गुरू जी, पति के थ्रू होता है, यानि कि leaf के थ्रू होता है, और इसलिए हमारे इस question का सही answer क्या हो जाएगा, option number D हो जाएगा, तो यह चीज आप सभी धियान में रखेंगे, क्या, कि most of the plant में जो गैसों का आदान परदान होता है, वो किस के थ्रू ह होता है, या किस किस भाग से होता है, तब आपके option में ये तीनो भाग रहेगा, और उस वक्त आप इस तीनो भाग को टिक करेंगे, और हमेसा ध्यान में रखेंगे, कि जहां भी simply आप से question पुछा जाएगा, कि गैसों का आदान परदान किस के थ्रू होता है, तो आप question है, question number 7, बड़ा ही हलुआ सा सवा, आप से पुछा जा रहा है, कि पौधे में गैसों का आदान परदान, डैस के माध्यम से होता है, option दिया हुआ है, रंद्र, दूसरा option है, कॉलें काईमा, तीसरा option है, एसकेलें काईमा, और चोथा option है, आपका पैरें काईमा, क्या होगा इसका answer, आप सभी कहेंगे, बड़ा ही simple सा question है, और हमारे इस question का सही answer, option number A हो जाएगा, क्योंकि अभी just हम लोगों ने देखा है, कि पधे में जो ग्यासों का आदान परदान होगा, वो कहां से होगा, तो पत्यों के रंद्र से होगा, और इसी को हम लोग इंगलिस में क्या हिंदी में क्या कहते है, इसी को हम लोग हिंदी में मिर्दूत तक कहते है, और क्वालेन काईमा को हम लोग हिंदी में क्या कहते है, तो क्वालेन काईमा को हम लोग हिंदी में अस्थूल कोन उत्तक कहते है, और साथी साथ जो आपका एसकेलेन काईमा है आपके option में, तो एस इनों ही क्या है आप खहेंगे कि यह प्लांट के सिंपल पर्मानेंट टीशू है प्लांट के क्या है सिंपल पर्मानेंट टीशू है सिंपल पर्मानेंट टिसू हैं हिंदी में क्या कहते हैं गुरुजी इसी को हम लोग हिंदी में सरल अस्थाई उत्तक कहते हैं ध्यान में रखेगा कि प्लांट में पर्मानेंट टिसू दो परकार के होते हैं कितने परकार के होते हैं दो परकार के होते हैं कौन-कौन सा तो पह पलकोन होता है तो जो जाइलम है और जो फ्लोयम है यह दोनों क्या है तो complex फर्मानेंट डिसू है आप सभी क्या कहेंगे कि सरॉप्षन में जो पेरेंड काइमा कॉलेंकाइम और एसकेलेंकाइमा दिया हुआ है यह पौधे के सरल अस्थाई उद्थक है उमीद करते हैं समझ आप से पूछा जा रहा है कि रंद्र स्थित होते हैं दूसरा अप्षिन है क्लोरोफील में तीसरा अप्षिन है उदर अमासे में चौथा अप्षिन है पत्तों में क्या होगा इसका अंसर मेरे मित्र मैंने आपको इतना सारा कांसे आप दे दिया है कि मेरे ख्याल से इसकेसन का अंसर मुझे बताने की ज़रूत नहींuft और इसकेसन आतओं आप सबन करों के बताएगा आपके कमेन का इंतजार रहेगा घरहल चलते हैं अगले question की दरब आपका जो अगला question है question number 9 क्या पुछा जा रहा है आप से पुछा जा रहा है कि निम्न में से कौन बीज अंकूरन के दोरान आगामी प्रोह में भिक्सित होते हैं उपर की जब वह बढ़ता है तो तड़ा और फिर किस में बदल जाता है तो पता में बदल जाता है तो आपसे यही कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा बीज के अंकूरन के दोरान आगामी प्रोह में भिक्सित होता है आप कहांगे सर ये बताओ कि बीज जब अंकुरित होता है तो वहाँ पे क्या क्या होता है तो ध्यान में रखेगा थोड़ा दिर के लिए मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है एक कोई बीज है क्या है एक बीज है तो जाहिर सी मतलब है कि जब इसको अनुकुलित बातावरान मिल उ हो गा तो गुजि यह कोई अंकूरित होगा इसका कुछ पाठ्ट उपर की ओर जायेगा और पुछ पार्ट नीचे की ओर आएगा ध्यान में रखोएगा कि जो पार्ट नीचे की ओर आएगा वह क्या बनाएगा तो गूरुजी प्लांट के लिए पौधे के लिए जर का निर्मान करेगा यानि कि पौधे के लिए मूल का निर्मान करेगा और यहां पे जो अंकुरन होगा तो अब हम यह क्या सकते हैं कि यह अंकुरन चुकि पौधे के जर का निर्मान करता है इसलिए हम लोग इसको मुलांकूर बोल सकते क्या बोल सकते हैं मुलांकूर बोल सकते हैं साथी ध्यान में रखेगा कि यह जो बीच का उपर वाला पाट है जब यह आगे बढ़ेगा तो पधे के लिए किसका निर्मान करेगा तो गुरुजी तना का निर्मान कर सकता है यह फिर पत्ती का निर्मान कर सकता है जब यह आग आगे बढ़े गात इसी को हम क्या क्या सकते हैं गुरुजी आगामी प्रोह क्या सकते हैं क्या क्या सकते हैं आगामी प्रोह और ध्यान में रखेगा कि यह जो आपका आगामी प्रोह में विक्सित होता है इसी को क्या बोला जाता है इसी को प्रांकूर बोला जाता है क्या बोल प्रांकूर्स को हम लोग इंगलिस में प्लियूमल कहते हैं क्या कहते हैं अब ये चीज भी ध्यान में रखिएगा आप सभी कहंगे तब तो हमसे बहुत पूछा जा रहा है कि निम्न से कोन बीज अंकूरन के दोलान अगांदी प्रो में बिक्सित होता हैं आप कह रहे हैं कि यह जो आगे भढ़ेगा अधामी pro में जाकर के भिकसित हो जाएगा जो बाद में चलकर के तना और पती में बदल जाएगा और आपने इसको प्रांकूर बोला तो जाहिर सी बात है कि हमारे इस का सही answer प्रांकूर हो जाएगा बिल्कूल वल्कूल सही और आपके इस question का सही answer प्रांकूर हो मज़ दिस हो जाएगा कि चलो सर और यह तो हमने समझ लिया कि मुलांकूर क्या होता है और प्रांकूल कंदत लेकिन हमारे option मेरे पत्र दिया हूँ हम थे सिसे घी घ उत होने के लिए खाद पदार्थ इसमें क्या होता है तो आप यह चीजfly ध्यान में रखिएगा साथ ही आप कहेंगे सर हमारे option में यूगमज दिया हुआ है तुम्हेरे मित्र कहने की कोई ज़रत नहीं है आप सभी समझ रहे होंगे इसी को हम लोग English में क्या कहते हैं जाइगोट कहते हैं और जब एसपर्म और और अबहम एक दूसरे के साथ diffuse होता है तब जो आपको नया सेल मिलता है वही क्या कहलाता है यूगमज या फिर जाइगोट कहलाता है उमीद करते हैं समझ पाए होंगे चलते हैं अगले question की तरफ आपको जो आगला question है question number 10 क्या पूछा जा रहा है आपसे पूछा जा रहा है कि डैस be walks के तीन भाग है option दिया हुआ बीजपत्र यूगमज और परांकूर दूसरा option बीजपत्र मुलांकूर और परांकूर तिसरा option बीजपत्र भुरून और परांकूर और चौथा option है, बीजपत्र, युगमज और मुलांकूर, क्या होगा इसका answer? आपसे question करा जा रहा है, इन चारो option में से कौन सा बीज़ का 3 भाग है, आपको बताना है बिरमित्र, आप सभी ध्यान में रखना, जब भी आपसे इस टाइप का question पूछा जाए तो बीज़ के मुखता 3 भाग होते हैं, बीज़ के मुखता कितने भाग होते हैं, तो 3 भाग होते हैं, कौन-कौन सा? तो सर वो भाग होता है बीजपत्र कौन होता है बीजपत्र जिसको हम लोग इंग्लीज में क्या कहते हैं गुरू जी इसी को हम लोग इंग्लीज में क्या कहते हैं और दूसरा आपका क्या होता है तो गुरू जी दूसरा होता है मुलांकूर दूसरा कौन सा होता है मुलांकू जिसको लोग इंग्लीस में क्या कहते हैं रेडिकल कहते हैं और तीसरा आपका कौन सा होता है तो तीसरा होता है प्रांग कूर जिसको लोग इंग्लीस में क्या कहते हैं प्लियूमिल कहते हैं ध्यान में रखेगा अगर यह आपका कोई बीज है यह आपका क्या है कोई बीज है तो इसका जो उपर वाला लेयर होगा, जो उपर वाला लेयर होगा, वो क्या कहलाएगा, बिजावरन कहलाएगा, यानि कि सीड कोट कहलाएगा, क्या कहलाएगा, सीड कोट कहलाएगा, ध्यान में रखेगा, कि यहाँ पे जो इंब्रायो होगा, यहाँ पे जो आपका एक ऐसा material दिखेगा, जो लगेगा, कि यहाँ पे जमा है, जो आगे चल करके क्या होता है, अंकूरित होता है, इसको हम लो भूर्ण बोलते है, क्या बोलते हैं? इमरायो, भूर्ण बोलते है, और साथी, इसी मां आपका क्या रहाता है, तो गुरुजी कोटिलेडन्स होता है, क्या होता है, कोटिलेडन्स होता है, जहांपे बीज के अंकूरन के लिए, जो जरूरी मेटिरियल होता है, वो चीज वहाँ पे वेवस्तित होता है, आप क्या कहते हैं, जब बीज अंकूरित होता है, यह जो इंब्रायो है, यह कुछ प वो पॉधे के लिए तना और पत्ति का निर्मान कर रहा होता है और इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं तो गुरू जी इसको हम लोग प्रांग कूर क्या कहते हैं तो जरासा आप ये बताओ कि अगर किसी बीज में कोटी लेड़न्स ना हो वहाँ पर मुलांग कूर ना हो तो तो क्या वो बीज कहलाएगा, आप कहेंगे बिलकुल नहीं, मतलब सरल है, कि कोई भी बीज होगा, उसका मुखरूप से तीन भागज होगा, वो कौन-कौन सा होगा, आप कहेंगे बीज पत्र, मुलांकूर और प्रांकूर, तो आप से जो कुछा जा रहा है, कि डैस बीज के तीन भाग हैं, आप सभी क्या कहेंगे, कि गुरुजी हमारे इस कुछन का सही आंसर, option number B हो जाएगा, मिरमित्र ध्यान में रखेगा, कि यहाँ पर आप क्या कह रहें, कि गुरुजी जो यह अंकूरन के बाद नीचे वाला पाठ है, यह मुलांकूर यानि की प्लांट के root क करता है, इसको आप क्या कह सकते हैं, इंब्रायोनिक root कह सकते हैं, क्यों कह सकते हैं, क्यों कि यह आपका भूर्न है, वो नीचे की तरफ डबलप हुआ है, और नीचे की तरफ डबलप होकर कि क्या बना रहा है, जर बना रहा है, इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, है इसको हम लोग अधर नेम इंब्रायोनिक लिफ के नाम से भी जानते हैं अगर आपको कहीं पर इंब्रायोनिक लिफ मिले तो आपको परिशान नहीं होना है तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि जहां भी आप यह कुछा जाएगा कि बीच के मुखेता तीन भाग कौन-कौन से हैं आप कहेंगे बीच पत्र मुलांकूर और प्रांकूर मेरे में तर उमीद करते हैं यहां तक कि जितने भी कुछ्छन थे उन सभी को आप आसानी से समझ पाए होंगे अभी इस टाइप का प्रसन अगर आप आपको इसका अगला से सभी मिल जाएगा और आज और कल दोनों मिला करके आपका प्लांट मॉर्फोलोजी पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा साथ ही उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीज में तब तक के लिए बेस्ट आप लग थैंक्यू है वनाइस टे